आप आप सब ठीक होंगे आज मैं आप सब के लिए मलाई चिकन ग्रेवी की रेसिपी लाई हूँ ऐसी चिकन ग्रेवी आपने कहीं भी नहीं खाई होगी यह मेरी मम्मी की बताई भी रेसिपी है और सीरिस्ली एक बहुत ही जल्दी बनने वाली और बहुत ही जादा टेस्टी रेसिपी है आप इसे जरूर अपने घर में ट्राइ कीजेगा और मुझे कमें सेक्षिन में बताईएगा कि आपको इस रेसिपी कैसी लगी तो चलिए शुरू करते हैं इसके लिए मैंने सबसे पहले कड़ाई को गैस पे रखा है उसमें सरसो तेल डाला है अब ये गरम हो चुका है मैं इसमें डालूंगी एक टीस्पून जीरा 2 तेज़ पत्ते 3-4 लांग और 2 लाइची और 2-3 गोलमरीच अब मैंने इसमें पांच प्याज को काटके डालिया है मैंने हाथ केजी चिकन के हिसाब से प्याज काटा है आप इसके हिसाब से क्वांटिटी को इंक्रीस तर सकते हैं इस तरफ मैंने पैन रखा है गैस पे इसको गरम होने के बाद मैं इसमें पांच लाल मिर्च डालूंगी, साबूत लाल मिर्च है ये और 10-15 काजु के दाने डालूंगी और इसी रोस करेंगे, खोड़ा सा 2-3 मिनिट लिए रोस करना है यहां मैंने अपने काजु को और मिर्च को रोस कर लिया था, अपने इसमें डालूंगी दो बड़े साइस के टेमेटोज अब मैं इसमें 3 हरी मिर्च भी डाल रहे हूं, यह पूरी तरीके से ऑप्षिनल है, अगर आप ना डालना चाहें तो ना डालें और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे, अब आप यह देख सकते हैं कि मैंने सारी चीजों का एक फाइन पेस्ट बना लिया है और इसे अब हम साइट रख देंगे अब आप यह देख सकते हैं कि हमारा फ्याज गुर्डन ब्राउन कलर का हो चुका है, अब मैं इसमें वन एंडर हाफ टेबल स्पून जिंजर गालिक का पेस्ट डालूंगी अब मैं इसमें डालूंगी एक टेबल स्पून रेड चिली पाउडर एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर अब मैं इसमें अच्छी तरीके से प्राई करके इसमें थोड़ा सा पानी डालोंगी ताकि हमारा मसाला बिना जले अच्छी तरीके से प्राई हो तरगे अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालोंगी ताकि हमारा मसाला नीचे से जले अब मैं इसमें अपना चिकेन डालोंगी और मीडियम सेंपे इसे 3-7 मिनिट के लिए कव पकाएंगे अब मैं इसे कवर कर दूंगी और 6-7 मिनिट बाद इसका कवर हटाके इसे फिर से फ्राई करेंगे अब हम इसे हटाके देखेंगे और आप देख सकते हैं कि हमारा चिकेन अच्छी तरीके से पक रहा है और बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है इसमें से तो अब मैं इसमें डालोंगी जो हमने पेस्ट बनाया था टमाटर और मिर्च का और काजू का वो अब मैं इसमे अच्छी तरीके से मिला लूँगी और इसे मैं करीबन पांच से च्छी मिनिट के लिए फिर से पकने के लिए रखूंगी और इसके बाद हम इसमें आगे और चीज़ी आड़ करेंगे जो कि आपको आगे देखने को मिलेगा अब आप यह देख सकते हैं कि हमारा मसाला चिकन के साथ फ्राइ हो रहा अच्छी तरीके से अब मैं इसमें मलाई डालोंगी यह घर की दूब की मलाई है आप चाहे तो इसमें फ्रेश पीम भी डाल सकते हैं अब 10 मिनिट के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पे कवर करके फ्राइब करेंगे अब आप देख सकते हैं कि हमारा तेल पूरी तरीके से उपर आ चुका है और अब मैं इसमें नमक डालूँगी एक टेबल स्पूल नमक डालेंगे और इसे एक से दो मिनिट के लिए फ्राइब करेंगे अब मैं इसमें पानी डालूँगी पानी आप अपने हिसाब से डालें अगर आपको ठिक ग्रेवी चाहिए तो जादा पानी ना डालें अब आप देख सकते हैं कि हमारा चिकन अच्छी तरीके से पख चुका है तो अब हम इसमें कफ्तूरी मेथी डालेंगे और इसे एक मिनिट के लिए हाई फ्रेम पे करके एक बॉइल आने देंगे और ये हमारा चिकन रेडी हो चुका है आप देख सकते हैं कि यहां हमारा चिकन बनके रेडी हो चुका है और मैंने इसे राइस के साथ सर्व किया है अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इस चानल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा तब तक के लिए टाटा बाइबाइ, मिलते हैं आप से नेक्स फ्लॉग में ध्यान रखिएगा थैंक यू